Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज मैं steeplechase रन यानी कि पानी बाधा दौड़ के बारे में वे सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आपके एग्जाम्स में हंड्रेड परसेंट पूछे जाते हैं वही टॉपिक्स को बताने वाली हूँ। आप वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा, बीच में स्किप मत कीजिएगा दोस्तों। एंड दोस्तों, यदि आप Physical Education के किसी भी competitive exams TGT, PGT, KVS, NVS, LT का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। उन सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन बना सकते हैं। एंड दोस्तों, डेली बेसिस पे previous year MCQ question series दिए जा रहे हैं, उसका प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के टॉपिक steeplechase रन के बारे में जानते हैं। Steeplechase रन यानी पानी बाधा दौड़ में कुछ बाधाएं होती हैं यानी हर्डल्स एंड कुछ जल कूद यानी वाटर जंप्स होती हैं। दोस्तों यह 3000 मीटर का पुरुषों या महिलाओं के लिए होता है एंड जूनियर के लिए 2000 मीटर का होता है। एंड 3000 मीटर के पुरुषों या महिलाओं के लिए जो steeplechase होता है उसमें 28 बाधा एंड 7 जल कूद यानी वाटर जंप्स होते हैं, यानी कुल 35 बाधाएं होती हैं। एंड 2000 मीटर की जूनियर बालकों के लिए
steeplechase में अठारह बाधाएँ।
एंड 5 जल कूद यानी वाटर जंप्स होते हैं, कुल 23 बाधाएं होती हैं। दोस्तों ज़्यादातर 3000 मीटर steeplechase के बारे में बार बार पूछा जाता है, इसलिए 3000 मीटर steeplechase जो महिला एवं पुरुषों के लिए होता है उसके बारे में डिटेल में जानते हैं। जैसा कि दोस्तों 3000 मीटर में कुल 35 बाधाएं होती हैं, 28 बाधा यानी हर्डल्स और 7 जल कूदे यानी कि वाटर जंप्स होती हैं। इसमें बाधा का वजन जो होता है, वेट होता है, वो 80 से 100 केजी होता है। एंड दोस्तों जो बाधा जो हर्डल्स की ऊंचाई होती है वो मेंस यानी पुरुषों के लिए 36 इंच यानी इक्यानवे दशमलव चार सेंटीमीटर होता है। एंड महिलाओं यानी वोमेन्स के लिए 30 इंच यानी छिहत्तर दशमलव दो सेंटीमीटर होता है। एंड दोस्तों प्रत्येक बाधा के ऊपर छोर पर लगे लकड़ी के चौरस गत्ते की चौड़ाई 12.7 सेंटीमीटर होता है। एंड दोस्तों यह 400 मीटर स्टैंडर्ड ट्रैक पर किया जाता है और इसमें जो जलकूद वाटर जंप होता है उसको ट्रैक के अंदर या बाहर रखा जाता है। यदि वाटर जंप को ट्रैक के अंदर रखा गया तो ट्रैक की दूरी 10 मीटर कम यानी 390 मीटर हो जाता है, यानी 400 मीटर का ट्रैक होता है। अगर अंदर रखा जाता है तो ट्रैक की दूरी 10 मीटर कम हो जाता है, 390 मीटर का हो जाता है। यदि वाटर जंप को बाहर रखा जाता है तो 10 मीटर ज्यादा यानी 410 मीटर का हो जाता है। यानी कि जब दोनों को आपस में कंपैरिजन करके बताएंगे, जैसे कि यदि जल कूद को, वाटर जंप को अंदर रखा जाता है तो ट्रैक की दूरी 390 मीटर हो जाती है, बाहर रखा जाता है तो 410 मीटर ट्रैक की दूरी हो जाती है। यदि अंदर रखा जाता है तो क्या सिचुएशन होता है, जैसे कि 390 मीटर ट्रैक होता है, इसमें प्रथम बाधा जो होता है फिनिश लाइन से 10 मीटर आगे रखा जाता है एंड दोनों में फिनिश प्रथम बाधा को 10 मीटर आगे रखा जाता है। जब बाहर रखा जाता है steeplechase को, पानी बाधा को तो भी, और अंदर रखा जाता है तो भी प्रथम बाधा को फिनिश लाइन से 10 मीटर आगे रखा जाता है। एंड जो अदर बाधाएं होती हैं, यानी कि कुल सात चक्र होता है, सात चक्र में प्रत्येक चक्र में पांच बाधाएं होती हैं और उन पांच बाधाओं में एक चौथा जो होता है वो वाटर जंप होता है, जल कूद होता है, और चार बाधाएं जब वाटर जंप को ट्रैक के अंदर रखा जाता है तो प्रत्येक बाधा की दूरी आपस में कितना होता है, 78 मीटर।
होती।
प्रत्येक बाधा 78 मीटर की डिस्टेंस पर रखा जाता है। एंड जो फिनिश लाइन होता है वो पांचवी बाधा से अड़सठ मीटर दूर पर होता है। एंड जब वाटर जंप को बाहर रखा जाता है तो प्रत्येक बाधा आपस में डिस्टेंस होता है बयासी मीटर एंड फिनिश लाइन जो होता है वो पांचवी बाधा से बहत्तर मीटर दूर रखा जाता है। यानी कि दोस्तों कुल मिलाकर के पूरा सात चक्र होता है, प्रत्येक चक्र में चार बाधाएं होती हैं, एक पानी बाधा यानी कि वाटर जंप होता है, यानी कुल 28 बाधाएं और सात पानी जंप। सात चक्र हो गया, प्रत्येक चक्र में एक वाटर जंप यानी सात पानी जंप, सात वाटर जंप हो गया एंड सात चक्र अट्ठाईस, सात प्रत्येक चक्र में चार हर्डल्स होते हैं तो 28 बाधाएं और सात वाटर जंप यानी कुल 35 बाधाएं होती हैं। एंड दोस्तों इसमें वाटर जंप में पानी का टैंक में बाधा के पास की गहराई जो होती है वो सत्तर सेंटीमीटर होती है और चौड़ाई जो होती है तीन दशमलव छः छः मीटर होती है। तो दोस्तों ये था स्टीपल चेज रन यानी पानी बाधा दौड़ के वे बारे में वे सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आपके एग्जाम्स में हंड्रेड परसेंट पूछे जाते हैं। आई होप कि दोस्तों आपको सभी टॉपिक अच्छे से समझ में आए होंगे, इससे बाहर आपको कोई भी क्वेश्चन नहीं पूछ सकता। एंड दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया कीजिए दोस्तों, मुझे जिससे मोटिवेशन मिल सके, जिससे मैं डेली बेसिस पे आपके लिए वीडियोज बना सकूं। दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।